ठीक है, Schengen visa application form भरना बहुत ईजी है, इसको भर के देखिए, प्रिंट आउट निकालिए और मेरे को सेंड कीजिए। कोई गलती होती है तो मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि ये गलती है। हाँ जी, इटली का Schengen visa application form कैसे फिल आउट करना है वो आपके साथ मैं मेंशन करने जा रहा हूँ, राइट। तो सबसे पहले सरनेम, सरनेम के अंदर अगर आपके पासपोर्ट के ऊपर सरनेम लिखा हुआ है then you have to mention your surname here. अगर आपका कोई भी सरनेम नहीं है, खाली है, तो यहाँ पर एन ए आप लिखेंगे। एन ए का मतलब कि बिल्कुल एम्प्टी, आपका कोई सरनेम नहीं है। सरनेम एट बर्थ, अगर आपका सरनेम एट बर्थ कोई सरनेम है आपके बर्थ के ऊपर तो आपका फैमिली नेम जैसे होता है वो आप लिखेंगे। पासपोर्ट के ऊपर भी होना चाहिए तभी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, अदरवाइज आप कोई कुछ भी मेंशन नहीं करेंगे। First name and given name, passport के ऊपर आपका गिवन नेम और फर्स्ट नेम दिया जाता है। जैसे कि मेरा नाम सरबजोत सिंह है, मेरा नाम सरनेम जो है मेरे पासपोर्ट के ऊपर नहीं दिया हुआ, तो गिवन नेम सिर्फ दिया हुआ सरबजोत सिंह। तो यहाँ पर मैं सरबजोत सिंह फिल आउट करूँगा इस थर्ड नंबर के कॉलम के अंदर। तो मेरा कोई सरनेम नहीं है तो यहाँ मैं बिल्कुल ब्लैंक छोड़ूंगा। सेकंड नंबर में मेरा ब्लैंक आएगा, फर्स्ट नेम या गिवन नेम सरबजोत सिंह आएगा, पूरा नाम जो मेरा है सरबजोत सिंह, राइट। या उसके बाद डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, जो भी आपकी zero one zero one zero one जो भी आपकी रहेगी डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर फिल करेंगे। आपका बर्थ कहाँ पर हुआ है, लाइक आप पंजाब के अंदर हुआ है, जो भी जो भी जहाँ पर भी आपका अबोहर, इंडिया, जलंधर, पंजाब, जहाँ पर भी हुआ है आप वहाँ पर लिखेंगे। कंट्री ऑफ बर्थ इंडिया के अंदर हुआ है या कहीं और पर हुआ है तो आप यहाँ पर लिखेंगे। नेशनैलिटी आपकी क्या है, इंडियन है, right. And nationality at birth, जहाँ पर भी आपका बर्थ हुआ है उस समय आपकी नेशनैलिटी अगर कोई डिफरेंट है तो यहाँ पर फिल आउट करेंगे, ठीक है। सेक्स कौन सा, मेल हो फीमेल हो, यहाँ पर टिक करेंगे। आप इसको ऑनलाइन भी फिल आउट कर सकते हो और विद अगर आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे तो प्रिंट आउट निकालने के बाद प्रैक्टिस कर लीजिए। प्रैक्टिस करने के बाद अपनी जो है जो इसका फॉर्म होगा मेरी ईमेल आईडी के ऊपर आप सेंड कीजिए, मैं देख लूँगा अच्छी तरह से, कोई गलती होगी तो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। उसके बाद दोबारा प्रिंट आउट निकाल कर आप उसको दोबारा से सही कर लीजिए, राइट। सिविल स्टेटस क्या है, अगर आप सिंगल हो, मैरिड हो, जो भी आपका स्टेटस होगा वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, लिखेंगे, राइट। टेंथ नंबर छोड़ दीजिए, कोई भी कुछ भी नहीं भरना आपने। नेशनल आइडेंटिटी नंबर, आपका passport number आएगा यहाँ पर, जितना भी ग्यारहवें कॉलम के अंदर इलेवेंथ नंबर के अंदर आपका passport number आएगा, जो भी आपका passport number होगा। Travel, type of travel document, right, आपका ऑर्डिनरी पासपोर्ट है, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है, सर्विस पासपोर्ट, जो भी आपका पासपोर्ट है, नॉर्मली ऑर्डिनरी पासपोर्ट होगा तभी आप इस फॉर्म को Schengen visa application form को फिल आउट कर रहे हो, राइट। तो ऑर्डिनरी पासपोर्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। Third number, number of travel documents, आपके पास पासपोर्ट कितने हैं, एक दो तीन चार, जो भी एक्सपायर हो चुके हैं उसके बारे में लिखेंगे। कब वो इशू हुआ है, कब तक वो एक्सपायर होगा, इशूड कौन सी कंट्री से हुआ है। जैसे मेरा पासपोर्ट जो है साइप्रस से इशू हुआ है तो मैं यहाँ पर साइप्रस फिल आउट करूँगा।
2028 को ख़त्म होने वाला है। और डेट ऑफ इशू जो भी हुआ है, मतलब मान लीजिए 2020 में आई थिंक, या पता नहीं 18 में, हाँ 2018 में मेरा पासपोर्ट जो है इशू हुआ था और दूसरा पासपोर्ट है तो यहाँ पर मैं दो नंबर लिखूंगा, right. Personal data of the family member who is in EU, अगर आपका कोई भी जो फैमिली मेम्बर ईयू के अंदर रहता है तो उसके बारे में बताना है, अगर इफ़ एप्लीकेबल, तो वैसे मोस्टली नहीं होता तो आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे, ठीक है। उसका सरनेम वगैरह कुछ भी नहीं लिखना क्योंकि नहीं है, राइट। और 18 नंबर के अंदर कोई भी रिलेशनशिप अगर आपका है तो भी इस फॉर्म को आप 17 और 18 नंबर को फिल आउट करेंगे, अदरवाइज नहीं करना। एप्लीकेंट होम नंबर, उसका सब कुछ उसके बारे में बताना पड़ेगा, राइट, अगर आपको कोई फैमिली मेम्बर इटली के अंदर है तो। Resident in a country other than a country of current current nationality, अगर आपके पास किसी दूसरी कंट्री का रेजिडेंट परमिट है तो आप यहाँ पर येस करेंगे और कब तक वो इशू है कब वो एक्सपायर होने वाला है। अदरवाइज कुछ भी नहीं है आपके पास, कोई भी रेजिडेंट परमिट नहीं है, इंडिया में हो आप तो यहाँ पर नो कर दीजिए। 21 नंबर के अंदर आप जॉब करते हो या बिजनेस करते हो उसके बारे में लिखेंगे। 22 नंबर, अगर आप जॉब करते हो तो इम, जो एम्प्लॉयर है उसका एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर आप यहाँ पर लिखोगे। अगर आप स्टूडेंट हो तो for student name and address of the education, आपके कॉलेज की जितने भी एड्रेस होगा और उनका फ़ोन नंबर होगा, उनकी ईमेल आईडी होगी, उसके बारे में आप 22 नंबर में लिखेंगे। क्योंकि अगर स्टूडेंट्स अगर आप देख रहे हो, ठीक है, मेरी वीडियो, तो अगर आप स्टूडेंट इटली का Schengen Visa अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे किया जाता है, तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, वो भी मैं आपको बताऊँगा। पर्पस ऑफ जर्नी, आपका पर्पस क्या है? अगर आप टूरिस्ट टूरिज्म के लिए जाना चाहते हो, बिजनेस के लिए जाना चाहते हो, विजिटिंग फैमिली और फ्रेंड्स को मिलना जाना चाहते हो, फैमिली को मिलने जाना चाहते हो, कुछ भी है, culture, sports, official visit, medical, study, airport transit, ठीक है, जो भी आप करना चाहते हो उसके बारे में यहाँ पर क्लिक करेंगे तो टूरिज्म टूरिज्म के बारे में बता रहा हूँ, 23 नंबर के अंदर टूरिज्म आ जाएगा। 24 additional information on purpose of stay, आपका कोई अगर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर प्रोवाइड करना चाहते हो, उनको बताना चाहते हो कि आपका पर्पस क्या है फॉर द स्टे, ठीक है, अगर टूरिज्म है तो आप यहाँ पर टूरिज्म के बारे में यहाँ लिखेंगे। 25 number, member state of the main destination and other member state of the destination. अगर आप like member of state of main destination क्या है, आप इटली जाना चाहते हो तो यहाँ पर इटली लिखेंगे। Member state of the first entry क्या होगी आपकी, इटली होगी, राइट। और number of the entry requested, अगर आप सिंगल एंट्री लेना चाहते हो, टू एंट्रीज, मल्टीपल एंट्री, जो भी आप लेना चाहते हो जो वहाँ पर क्लिक करेंगे, राइट। उसके बाद intend date of arrival of the first intend stay in the Schengen area, ठीक है, अराइवल डेट क्या है, कब, कौन सी तारीख, मान लीजिए 1 जनवरी 2022 को जा रहे हो आप, तो यहाँ पर 1 जनवरी 2022 लिखेंगे। और वापस कब आ रहे हो, मान लीजिए 15 जनवरी 2022 को वापस आ रहे हो तो यहाँ पर वो 15 जनवरी 2022 आ जाएगी। Fingerprints are collected previously for the purpose of applying Schengen visa, पहले कभी आपने Schengen Visa अप्लाई किया होगा तो आपके फिंगरप्रिंट्स होंगे, तो यहाँ पर कर देंगे येस। अगर कोई भी पहली बार अप्लाई कर रहे हो Schengen Visa तो आप यहाँ पर कर देंगे नो, राइट। अगर आपका Schengen Visa पहले फिंगरप्रिंट्स हो चुके हैं तो वो कब हुए हैं, इफ़ मतलब ये लिखा हुआ है ना वीज़ा स्टिकर नंबर क्या है उसका और उसके बारे में कब हुए थे वो डेट लिखनी पड़ेगी आपको, right. Entry permit for the final country of the destination, जो भी आपकी फाइनल डेस्टिनेशन होगी, मान लीजिए आप इशूड बाय, अगर आपकी फाइनल डेस्टिनेशन मान लीजिए आप इटली से आप यूके जाना चाहते हो, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन तो वो होगी ना, उसके बाद यहाँ पर आप लिखेंगे उसके यूके का वीज़ा और कब तक वो कब तक वैलिड है। Surname, first name of the inviting person, अगर कोई आपको स्पॉन्सर कर रहा है तो थर्टी नंबर के अंदर आप उसके बारे में लिखेंगे, ठीक है, और उसकी ईमेल आईडी, उसका phone number, name and address of the inviting company और ऑर्गेनाइजेशन, थर्टी वन और थर्टी ये दोनों सेम है, ठीक है, ये सेम अगर आपको इनवाइट कर रहा है, कोई स्पॉन्सर कर रहा है तो आप यहाँ पर उनके बारे में लिखेंगे। तो थर्टी टू नंबर के अंदर cost of travelling and living duration during the applicant stay is covered, right. तो अगर आप लाइक टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, बाय द एप्लीकेंट हिमसेल्फ, तो अपने आप ही करोगे, ठीक है, आप जितना भी आप खर्चा करोगे वो खर्चा आप कैश कर रहे हो, आपके पास ट्रैवल चेक है, क्रेडिट कार्ड है, प्रीपेड अकोमोडेशन है, कोई पेड ट्रांसपोर्ट है आपके पास, अगर कुछ और एक्स्ट्रा है तो आप यहाँ पर उन चीज़ के बारे में मेंशन करेंगे। जैसे चेक कैश है अगर पास तो आप यहाँ पर कैश के बारे में क्लिक करेंगे। अगर आपको कोई स्पॉन्सर कर रहा है तो स्पॉन्सर के बारे में आपको पूरा थर्टी और थर्टी वन नंबर के अंदर प्रॉपर वे से लिखना पड़ेगा एंड वो आपको कैसे सपोर्ट कर रहे हैं, उनके पास कैश पेमेंट है या अकोमोडेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, all expenses cover during the stay, ठीक है, यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। अगर वो आपके स्पॉन्सर आपके सारे एक्सपेंसेस को कवर करेंगे आपके ड्यूरिंग स्टे तो यहाँ पर क्लिक करोगे, राइट। तो मतलब ये चीज़ें होती हैं, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट काम नहीं होता। इसी काम का जब मैंने आपको बताया ये Application form भरने का एजेंट जो है दो से तीन हज़ार यूरो, कई बार पाँच हज़ार यूरो, ओ, पाँच हज़ार इंडियन रुपीज़ भी ले लेते हैं, दो से तीन हज़ार इंडियन रुपीज़ या पाँच हज़ार इंडियन रुपीज़ भी ले लेते हैं। तो आई होप ये को आपको थोड़ा सा समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो को आप इस फॉर्म को, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इसको फिल आउट करने की कोशिश कीजिए अपने आप पेंसिल के साथ या पेन के साथ, और फिल आउट करने के बाद उसकी फ़ोटो खींचिए। फ़ोटो खींचने के बाद मेरी ईमेल आईडी के ऊपर आप सेंड कीजिए। अगर कोई गलती होगी तो मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी इस चीज़ के अंदर, ठीक है। Schengen visa application form भरना बहुत ईजी है, इसको भर के देखिए, प्रिंट आउट निकालिए और मेरे को सेंड कीजिए। कोई गलती होती है तो मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि ये गलती है, इसको थोड़ा सा सही कर लीजिए एंड आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। That's it, nothing else. बहुत ईजी है। आपको एजेंट के पास दो तीन हज़ार यूरो इंडियन रुपीज़ आपको देने का कोई फ़ायदा नहीं है, आप घर बैठकर सीख लीजिए। मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, राइट, दैट्स इट. तो आई होप आपको आ, सही तरह से पता चल गया होगा। अगर किसी दूसरी शेंजन कंट्री का visa application form कैसे भरना है, टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई करते हैं, वर्क वीज़ा कैसे अप्लाई करते हैं, स्टडी वीज़ा कैसे अप्लाई करना होता है, तो इन चीज़ों के बारे में पता करना है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, वो भी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।